भरी जेब आपको कई गलत रास्तों पर ले जा सकती है, लेकिन खाली जेब आपको जिंदगी के कई मतलब समझाती है। लंबे समय से शनि की ढैया से परेशान वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए यह वीडियो बहुत खास है। आज का यह राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, इसलिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बहुत खास बातों पर चर्चा करने वाले हैं। कहीं आप इसे मिस ना कर दें। तो आइए शुरुआत करते हैं। वृश्चिक राशि अप्रैल महीना 2024 कैसा जाने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं Yashpal janjoga और आप देख रहे हैं Effective Astrology. सबसे पहले बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। आपकी राशि के स्वामी ग्रह मंगल आपकी कुंडली में चौथे घर में शनिदेव के साथ विराजमान हैं, जो कि आपको तनाव दे सकते हैं, जिस कारण आपको सिरदर्द की समस्या रह सकती है। इसके साथ साथ पेट से जुड़ी समस्याएं भी रह सकती हैं, इसलिए इसको बड़ी समस्या ना मानते हुए बस थोड़ी सी सावधानी रखने की आवश्यकता है। अब बात करते हैं एजुकेशन यानी शिक्षा की। वृश्चिक राशि के स्टूडेंट के लिए यह महीना सामान्य रहने वाला है, अर्थात ना ही बहुत ज़्यादा अच्छा जाएगा और ना ही बहुत ज़्यादा खराब। पंचम भाव में बैठे राहु के कारण आपके मन में परिवर्तन का दौर चलेगा, मतलब आपका पढ़ने में मन नहीं लगेगा, इसलिए इस महीने आपको अपने मन को कंट्रोल करके चलना होगा। अब बात करते हैं लव रिलेशन की। तो इस महीने आपको ध्यान रखना है कि प्रेम प्यार में छोटी-छोटी बातों पर तकरार ना हो और मन मुटाव ना होने दें। इसमें कोई दो राय नहीं कि रिलेशन आपका बढ़िया रहेगा, परंतु राहु सूर्य की युति आपके पंचम भाव में ग्रहण दोष बना रहे हैं, जिस कारण छोटी बात भी बिगड़ सकती है, क्योंकि ऐसी स्थिति में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट होती है। बस थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है, तो बाकी सब ठीक रहेगा। मैरिड लाइफ यानी वैवाहिक जीवन की बात करें तो इस महीने आपकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। कुल मिलाकर 25 अप्रैल तक का समय आपकी मैरिड लाइफ के लिए अच्छा रहेगा। उसके बाद ग्रहों के स्थान परिवर्तन में थोड़ी बहुत समस्याएं रह सकती हैं। अब बात करते हैं आपके भाग्य की। तो 14 अप्रैल के बाद सूर्य उच्च के होने के कारण अगर आप कहीं कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई डील फाइनल करना चाहते हैं या कोई एग्ज़ाम देना चाहते हैं, कोई भी शुभ कार्य जिसे आप करना चाहते हो, तो यकीन मानिए 14 अप्रैल के बाद भाग्य आपका साथ देगा। आपके अंदर बैठा एक डर जो आपको हर वक्त निर्णय लेते समय डराता है कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए, उस डर को खत्म करना होगा, क्योंकि भाग्य आपका उत्तम रहेगा। कार्यक्षेत्र की दृष्टि से उच्च के सूर्य आपके अप्रैल के महीने को सर्वश्रेष्ठ बना रहे हैं।
कार्यक्षेत्र की दृष्टि से आपके तनाव, आपके काम का दबाव कम होगा, आपकी परेशानी कम हो जाएगी, क्योंकि आपकी राशि में इस महीने सूर्य उच्च के हो जाएंगे। उच्च पद पर कार्य करने वाले अधिकारियों के लिए यह महीना और भी श्रेष्ठ रहेगा। इस महीने आपका प्रमोशन हो सकता है। सिर्फ जिद और आपके अड़ियल स्वभाव पर आपको कंट्रोल करना है, तो यह महीना इस वर्ष का सर्वश्रेष्ठ महीना रहने वाला है। अब बात करते हैं व्यापार करने वाले लोगों के लिए यह महीना 24 अप्रैल तक ठीक रहेगा, मगर उसके बाद कुछ समस्याएं रह सकती हैं, इसलिए जल्दबाजी और वाणी पर ध्यान देना होगा। वीडियो के अंत में अब बात करते हैं इस महीने के उपाय की, मगर उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक करें और हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो आपको समय पर मिलती रहे। इस महीने के उपाय में आप मंगल के बीज मंत्र का जाप करें और गुरु के बीज मंत्र का जाप करना आपके लिए लाभकारी रहेगा। इसके साथ साथ हनुमान चालीसा का पाठ करने से आपके जीवन की समस्याएं कम हो जाएंगी। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। अगली वीडियो में जल्द हाजिर होंगे, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।